बच्चों को रोब मुक्त रहने के लिए छोटी उम्र से ही योग का अभ्यास कराई नमस्कार दादी योगा चैनल में आपका स्वागत है आज हम देख रहे हैं चाहे हो ब्लग प्रशर की समस्या हो हार्ट अटेक की समस्या हो शुगर की समस्या हो या आर्थराइटिस या किसी और थाइराइड जो भी जाए दिमारिया देखे किसी उम्र की मुटाज नहीं है कम उम्र से ही ये लोगों को परिशान कर रहे हैं और भारत परस में तो इस समय मुटापा भी एक बहुत बड़ी समस्या है जो इन सब रोगों का कारण है इसका कारण है बच्चों का दर से बाहर निकलना खेलना पूदना अभग कम हो गया है और उस ज्यादतर समय एक जमा बैठके या तो पढ़ते रहते हैं या टीवी मुबाईल में लगे रहते हैं जिसकी वज़े से उनका फूल रिकास भी नहीं हो पाता और कई बार तो कुछ बच्चे तो पढ़ाई में सिर्फ इसी ले पिशर जाते हैं क्योंकि उनकी मानसी ताकत कम हो जाती है जब आ बैठे बैठे अगर मुबाईल में खेलेंगे तो दिमागी शक्ति कम हो जाती है अगर बच्चे योग करते हैं तो एक तो जहां उनकी हाइट बढ़ेगी शरीर स्वस्त्र हैगा इमुनिटी स्ट्रॉंग होगी लोगों से लड़ने की चंता जबकि बच्चों में कम रहती है योग करने वाले बच्चे या तो पूरी तर से स्वस्त्र रहेंगे या थोड़ा बहुत कुछ हो गया तो बहुत जल्दी उससे ठीक भी हो जाते है अब हैट के साथ साथ इमु वो अधिक मेंद करके और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई को भी अपने केरियर को भी बना पाएंगे शारी मानसिक बहुत देख सभी चंता है योग से बढ़ती है बच्चे तनाव मुक्त रगेंगे तनाव आज सभी रोग का एक बहुत बढ़ा कारण है चोट चोटे बच है बहुत बढ़ा करने वालों के हिल यह समच्या से चुतकारा पारना आसानल हो जाता है अब आप बोढ़ेंगे कि मैं बच्चों को क्या करा हूँ आपने कुछ सरल योगा अभ्यास बता रही हूं कि जो बच्चे कर सकते हैं और इससे न किवल उनका पूल विकास होगा बलकि वो रोग मुक्त भी रहेंगे और अपनी जिंदगी में अपने कैरियर को बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे हर माबाब चाते हैं कि बच्चा जीवन में बहुत सफल हो अब सफल होना है तो उन्हेंने कुछ तो शारीरिक मेहनत करनी होगी शारीरिक मेहनत के बल पर वो बच्चा आगे जाके जिंदगी में बहुत सफल होगा आप इस बात को अजमा के देख लीजे जिन बच्चों ने किया है वो बच्चे आज ये बात उनके पैरेंट्स भी मान रहे हैं कि हमारे बच्चों ने योग शुरू से किया तो वो जिन्दगी में आगी बढ़े और मेरा खुद का अल्ग है सिंध्या कन्या विद्धाने के स्टुडेंट को कराने का मैंने देखा वो बच्चे उनकी मेमोरी बहुत फास्ट थी चीजों को समझने की छंता तेज थी कई चीज जेनेटिक भी होती है जनेटिक चीजों से भी उनकी रोगों से बचने का योग भण बढ़ा उपाय है बस योग को अपना है योग के सब योगीक आहार अपना है तो निश्चित रूप से आप देखेंगे कि आपके जो बच्चे हैं वो देश में निश्चितूप से जिन्दिगी में बहुत आगे बढ़ कर नाम कमाई है। अब उन्हें क्या करना है? देखिए सूर्य नमस्कार तो बहुत इच्छा है। सूर्य नमस्कार करने वाले बच्चों को बहुत जादे कुछ करने की जरूरत नहीं है। तोड़े से आशन करने की जरूरत है। सूर्य नमस्कार का मेरा वीडियो भी है, मैं एक बार करके दिखाती हूं किवर। चार मिनट के लिए सूर्य नमस्कार। उसके बाद तोड़े से आशन जो कि उनकी संपूर्ण स्वास्त के लिए बहुत अच्छ है। चलिए, देर नहीं करते हैं, शुरू कर देते हैं। सूरी के तरफ दो, और ये चीज खाली पेट सुबे कराएं, तो इसका बेस्ट रिजल्ट है। जागे देर में 20 मिनट का कारेक्रफ में आपको बता रहे हूं। सांस मरते हुए हाथ को पीछे ले जाए। अब ब्रीद आउट रत्ते हुए, परवर्ड बैंडिंग में आजाए। सांस मरते हुए, राइट लेट को पीछे ले जाए। ब्रीद आउट, ब्रीदेब, ब्रीद आउट, ब्रेदेब। जो पावर पीछे ले लेके पहले, उसी को लेके आए। ब्रीद आउट, ब्रीदेब, और ब्रीद आउट नमस्कार। मैंने एक बार करके बताया है आपको, इसका अभ्यास सुरुवात में बेशक आप 6-7 बार से करें, लेकिन 12 बार। 12 सूरे नमस्कार का क्रम उनके लिए बहुत अच्छा है, परफेक्ट है। बार सुरे नमस्कार के वर तीन से चार मिनट में भूजाता है। अब आपको क्या करना है, मैं बताओ। बच्चों के लिए ताडासन बहुत अच्छा है। छोड़ 6-7 साल के बच्चे आराम से कर लेते। सास भरते हुए शरीर को ऊपर खीचेंगे। और ब्रीद आउट करते हुए नीचे आए। पस कोई रुखना नहीं है बहुत दे। बस बैलेंसिंग तो बढ़ेगी, हाइट बढ़ेगी। सास भरे, सास छोड़े। ऐसा दो बार अभ्यास किया। उसके बार में बोलूँगी। ग्रिप शासन जोड के कंसंट्रेशन को बढ़ाएगा। कंसंट्रेशन बढ़ना बहुत जरूरी है। तभी तुम अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएगे। इसके लिए बिल्कुल हाथ सीधे करके सिर्के उपर ले आए। और एडी को थाई जब हाओ के जोड पर लगा दे। और एक पॉइंट पर फोकस करे। सिर्फ अपने सामने किसी एक छोटे से पॉइंट पर उसके बाद रिलक्स हो जाए। ऐसा दूरो पेरों से बारी बारी से करेंगे। इधर उदर नहीं देखना है आपको। सिर्फ एक पॉइंट यह चीज आपके कंसंट्रेशन तो बढ़ाएगा ही। बैलेंसिंग लायगा बॉडी में। तो यह था व्रिक्ष आसन। जो बच्चों के लिए सरल है, सलेज है। और बहुत लाबदायक है। अब इसके बाद एक आसन में बोलूरी। तिर्यक्ताड आसन। यह भी लंबाई तो बढ़ाएगा ही। लंग्स को भी स्ट्रॉंग करेगा। इंटे स्ट्रेंग को हैल्दी बनाएगा। सास भरते हुरे। हाथों को उपर सिर्के उपर ले जाए। बैंड और राइट साइड। अब यहाँ पर एक से दस तक की गिंती गिनेंगे बन में। सास भरते हुरे सीधे। अब दूसरी तरह मैं बच्चों को बहुत देतर लुटने काली नहीं बोलूँए। क्योंकि बच्चों के पास भी समय नहीं है। वगर उन्हें लाव सब मिले। इसलिए मैंने आपको यह तोड़ी से आसना सूरी नमस्कार बता है। अब मैं बोलोगी कि बैट के करें। बैट के सबसे पहले उन्हें जो करना है मनगुक आसन। जो सरल भी है हर बच्चा कर सकता है। दुनों होतेलियों को एक के ऊपर एक लगाए। और नागी से लेके नीचे पर पहत पहलागे बिलकुल। और ब्रीद आउट करते हुए आराम से जुख जाए। अब यहाँ पर वो लंबी के रिश्वांस मरें छोड़ें। यह भी बिलकुल सरल पोज है। और एक मिनट के लिए बस खाली कर रहा है। यह उनके डाइजेशन को बहुत मजबूत रखेगा। और उनको नाइबिटी से भी बचाएगा। सांस भरते हुए सीधे। और इसके बाद एक आसन और बता होगी जो उनके फेवरों को मजबूत रखेगा। उस्ट्रासन। आगर वो बच्चे ऐसे कर लीते हैं, हाला कि बच्चे कर लीते, कुकि मैंने भी सभी बच्चों को कराया है। शुरुवात में बेशक उन बच्चों को यहां से कराया है, उसके बाद दीरे दीरे उनको बुढ़े, कि अपने एंकर को ठाबे, और इस पोज में सास मरते हुए पीछे चुके में लंबी गेरी स्वास मरेंगे और ब्रीद आउट करते हुए रिलाक्स हो जाएंगे बैठके मैंने अभी आप सिर्फ दो आसर मता हैं सीधे मैं बोलू कि पेट के बन लेट के करेंगे बच्चों के लिए बहुत अच्छे और बच्चे बड़े आसानी से करते भी है सास मरते हुए अपने ट्रंग को रेज करेंगे या लंबी गहरी स्वास ले छोड़े जहां ये पेट के फैट को कम करेगा उनके लंग्स को स्ट्रॉग बनाएगा बैक मसल्स को स्ट्रॉंग बनाएगा डाइजेसर में इंप्रूव करेगा तो बच्चे जब स्वस्त रहेंगे तो हमेरी तो अच्छा लगेगा और ब्रीद आउट करके भी नीचे इसका भी तीन बार करेंगे बच्चे बेश अध्यादी मिनट के लिए करें ऐसा दो से तीन बार जरूर करें और ब्रीद आउट करके नीचे अब इसके बार करो लोगी धनुरासन ये भी बच्चे आसानी से कर लेते हैं उनका बहुत अच्छा विकास को पैसे पैरों को पकड़के ऊपर खीच ले असमान के उनक न्यों करके नहीं पकड़ना है अल्गो सीधी करके पकड़ना है सिर्वी ऊपर आँखे बार लंबी गेहरी स्वास अब पेट का फैट भी इससे जाएगा डाइजेसन इंप्रूव होगा अब इसके बात सीधी होंके मैं भूलूँगी कि दो आसरू करें जो उनकी लबाइको भी बढ़ाएगा उनको बहुत सारे लोगों से आगे बचाएगा क्योंकि इस सीधी हों कि किया जाने वाले सभी आसरू मैं तो अभी दो तीनी आसन बता लिए जो उनकी लिए बहुत अच्छे है सबसे पहले मैं भूलू कि सर्वागनासर लेकि सीरसासन तो बहुत अच्छा है अगर उसके ही बच्चों को किसी योग प्रसिछत से सीखना पड़ेगा अगर आप सिखा सकते हैं तो मैं तो पहुत सीरसासर और नहीं तो ये सर्वागनासर तो बच्चा करी ले बस लवनी गहरी स्वास आखे बंद लगातार स्वास प्रस्वास के साथ इस पोश्चर को मैंटेंड़ेगा ये आसन सबसे महत्वपूर है क्योंकि जब ये आखों को स्वस्थ रखेगा बच्चों के लिए ब्रेन को शार्थ रखेगा उनकी नीम की समस्या भी अदर है तो हल होगी हैड़ेक से बचेंगे और इवेन लंबाई अच्छी वड़ेगी उनकी उनकी टॉंसिल के अदर समस्या है तो वो भी इससे दूर्थ होगी और दीरे से सांस बढ़ते हुए चर्विर को सीजा पहला है मैं देख लिए आसन कितना सर्थ बड़े लोगों के लिए आसन कई बार मुश्की रहे क्योंकि उनको बड़े होते होते सर्वाइकर और खमर्दर्थ के समस्या जाती है अगर यह करेंगे तो उस समस्या से भी बचे रहेंगे और अब मैं बोलू नहीं हलास है लेकिन इसके पहले इसका आपोजित आसन कर ले लेकि वो तो है तो ऐसा लेकिन बच्चे पदमासरा में शुरुआ पर नहीं लगा सकते हैं सिर को जरूर ऐसे कर ले और अउंचों को थांद ले उतनों को धर्ती पे टिका ले और इतरा नहीं कर सकते तो पैरों को फैला के ऐसे रखने सिर को ऐसे रखना जरूरी है क्योंकि हमने इसके पहले वाले आसन में गर्दन को आपसमें धर्ण से चिपका है अब इसमें खोलना है और एक आसन और बतारी हलासन और चक्रास पस इतने आसनों से तो बच्चर का संपूर्ण विकास होगा हलासन के लिए पैरों को उठाके पीछे धर्टी कर टिकाते हैं अब यह आठेवन लंडी दिया जिसो आसने में चोड़ेंगे बच्चों के लिए बहुत मजेदार आसन है बच्चे ऐसे उल्टी पूल्टी भी करते रहते आपने देखा होगा उन बच्चों के लिए इसको क बच्चों के लिए बहुत अच्छे आसन है बहुत अच्छे आसन है बहुत अच्छे आसन है अच्छे आसन है चक्रासन है इसमें भी आखे मन लंबी गयरी सुखास पूस्च्चन मैंटेंड और आधा से एक मिनट बच्चे रुखने के बाद मत बस रिलेक्स हो जाए उसके बाद आधे मिनट के लिए शरीर को धीला छोड़ें अब भी गहरी सुखास नहीं छोड़ें और जब स्वास सामानी हो जाए तो कर्वट बदर के अपनी जखाप पर उपके बैठ जाए ये कितना सरल अभ्यास थे जो बच्चे आसानी से कर सकते हैं उनको करने में भी नहीं कुछ मुश्किल है और नहीं मना है अब पूरा विकाश होगा स्वस्थ रहेंगे लंबाई अच्छी होगी ड्रेम शार्प होगा उनका कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा आपने लिखा सिर्फ थोड़े से आसनों से अगर हम बच्चों को रोग मु अगर अजलों-घलों कर लें तुम दा बेस्ट है 2 प्रणायान की जात्यार आंका मैं अब शुरुवात में न Means कुछकर बच्चों को मजा नहीं आता है प्राणायाम के तो शुरुवात में जितन असनों से शुरुवात कर सब दckedिर दिर दे काल बच्चात तयान होगा मैं मन को शान्त रखता है जिससे कि बच्चे का पढ़ाई में फोकस वड़ेगा क्योंकि बिना पढ़े तो जीवन में सखलता नहीं हो बेन खशार पोना और अपने सब्जक्ट के पती फोकस होना बहुत जरूरी है तो मैं आपको बतातों कपाल बाती के लिए बच्चे अपने इ इसी भी होना जरूरी है आप एक अक्रॉस सलग बैठें बश्ता में बैठें गांत बनाएंंगी अपने बाती हैंultsा कiska के कि आज़कर खोल आर्जय को आपने देखा मैंने धीनी गती से शुरू करके थेज लिया, धीमा किया और बने कर दिया अब अनलोग भी रोग पीसी पर बहुत सरल है, एक हाथ से नासी का मदरा, फर्स्ट दो फिंगर को उने वोल लिया है, माके सब फिंगर सीधी है, अब उटे से राइट नोस को बंद करते हैं, लेट से ब्रीध इन, राइट से ब्रीध आउट, राइट से ब्रीध इन, लेट स चला है, दो मिनिट में जितनी बार भी हो, और अधीमी गतिय से करेंगे तो और जागे लाब होगा, और नहीं तो आप जैसे भी करें, बच्चों को खरने रे, इससे उनके, खुद की, उनकी मियोवरी शार्पों की मन शांत होगा, मैं आपको करके दिखाती हूँ, हमेसा ल आपके दिखा, यह भी महुत सरन है, बस अगर इतना बच्चे कर लेते हैं, और यह बीस मिनट से जादे का अभ्यास नहीं है, कपान भाती भी शुरू आत्मे दो मिनट कर रहा है, दो मिनट पर लो मिनट कर रहा है, पाकि कुछ देरी जो आसन में लग रहा है, आसन भी जादे में बता है, बहुत थोड़ी स्व करेंगे, सफल होगे, तो मेरा यह चोटा सा वीडियो पसंद आए, तो प्लीज लाइक शेयर करेंगे, और कमेंट बॉक्स में करें, जिससे कि मेरे अदर और और नया वीडियो बच्चों के भी बनाने के लिए उत्साम, नमस्कार, धन्यवाद,